अगर आपके मन में कंफ्यूजन है कि bank nifty और Nifty हमारा कल के डेट में क्या कर सकता है और कौन से वेल परफॉर्मिंग स्टॉक हो सकते हैं कल के लिए, तो आज की वीडियो स्पेशली बनी है आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service. आज की वीडियो में मैं आपको Nifty bank nifty के इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन, इंपॉर्टेंट लेवल देने वाला हूं कल के लिए, यानी 8-November-2021 के लिए। और इसी के साथ मैं आपको दो जबरदस्त स्टॉक बताऊंगा जो कि कल के डेट में बहुत बढ़िया परफॉर्म करने वाले हैं। और इसी के साथ मैं बताऊंगा एक ऐसा जबरदस्त कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन जो कि आपको कल तगड़ा मोमेंटम दे सकता है। दोस्तों वीडियो का लाइक हम रखते हैं 2000 लाइक, तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए हम आ चुके हैं bank nifty के चार्ट पे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो bank nifty है हमारा अभी स्टिल रेंज में है, ठीक है। अब कल के डेट में देखो क्या रणनीति हो सकती है, पहले समझने का प्रयास करते हैं। देखिए पहले बात तो bank nifty रेंज में कैसे है आप खुद देख सकते हैं, ये रेंज में है bank nifty, ठीक है। यानी अगर हमारा bank nifty 40,150 के ऊपर नहीं निकलता तो हमको बाइंग का भी नहीं सोचना है, हमको बस काइंड ऑफ एक रेंज ट्रेडिंग करके चलनी है। मैं आपको पांच मिनट के लेके चलता हूं, मैं आपको पांच मिनट पे लेके चलता हूं दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, एक मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन क्या हुआ, बिल्कुल bank nifty ने काइंड ऑफ बिल्कुल कंसोलिडेशन फॉर्म कर दिया, गैप खुला, थोड़ा गैप फिल किया है, ठीक है। अब मेरे, अब देखो मेरा क्या रणनीति है, अगर bank nifty में थोड़ा बहुत बाइंग हमें देखने को मिलेगा, कहने का मतलब अगर, अ, bank nifty में अगर आपको बाय करके चलना भी है तो पता आप क्या करिएगा, हम एक काम करके चलेंगे, हम इस रेजिस्टेंस के ऊपर बाय करके चलेंगे। ये रेजिस्टेंस आप देख पा रहे हैं, ये रेजिस्टेंस, ठीक है। अब इसके ऊपर लगातार 10-15 मिनट सस्टेन करता है तो आपका लेवल कितना है, 39,600 आप कह सकते हैं, ठीक है। तो बाय अबव, केवल इंट्राडे के लिए बात कर रहा हूं मैं, I D, I D T intraday trading के लिए बाय अप 39,600 के ऊपर, एस एल हमारा हो जाएगा 39,530 का, टारगेट वन होगा आपका 39,700 का, टारगेट सेकंड होगा आपका 39,800 का, टारगेट थर्ड होगा आपका 39,900 का, एंड टारगेट फोर होगा आपका 40,000 का। ये तीन टारगेट आपको देखने को मिलेंगे bank nifty में अगर ये लेवल टूटता है तो इंट्राडे के लिए। अब सुनिएगा इंपॉर्टेंट बात क्या है। अब बात ये है कि अब ना ऊपर कभी भी गैप खुलेगा तो आप बाय करने का मत सोचिएगा, क्योंकि ये मैंने आपको जस्ट काइंड ऑफ बताया रेंज ट्रेडिंग, ठीक है ना। जब ये रेंज टूटता है तो, क्योंकि देखो bank nifty के ना इंपॉर्टेंट क्रिटिकल रेजिस्टेंस ऊपर है, यहाँ भी है आपका 900 के आसपास भी है और 40,150 के आसपास है, तो हम फ्रेश बाय करके, अ, 40,150 के ऊपर, ऊपर चलेंगे। अभी तो बस हम रेंज ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है। अच्छा, आपको स-, कमजोरी कब दिखेगी दोस्तों, मैं आपको बता दूं, देखो कमजोरी आपको तब दिखेगी जब आपका bank nifty इसके नीचे लगातार रहता है। ये कितना लेवल है मैं आपको दिखा देता हूं, थर्टी नाइन थाउजेंड, अ, फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड कह लेते हैं, ठीक है। ये आप देख पा रहे हैं जो सपोर्ट बना था thirty nine thousand five six hundred, जब तक इसके नीचे रहेगा तब तक आपको एक काइंड ऑफ सेलिंग का प्रेशर दिखेगा, ठीक है। तो इसको समझने का प्रयास करिए, अगर इसके नीचे रहता है तो हो सकता है हमारा जो bank nifty है थर्टी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक भी चला जाए, यहाँ तक भी चला जाए, जो लॉजिकल एक हमको सपोर्ट बनते हुए दिख रहा है दोस्तों। ऑल राइट, तो मेन अगर हमको सेलिंग दिखती है तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा, बाकी तो हम देखो बाय तो करके चलने ही वाले हैं। देखिए अब मान लीजिए bank nifty में पाँच सौ से हज़ार पॉइंट की रैली कब आएगी। देखिए ये जो आप कंसोलिडेशन देख पा रहे हैं, अगर ये कंसोलिडेशन टूटा यानी चालीस हज़ार एक सौ पचास या तो चालीस हज़ार एक सौ सत्तर के लेवल के ऊपर अगर हमारा थर्टी मिनट अगर, अगर हमारा bank nifty सस्टेन किया ना, तो मैं आपको बता दूं फिर फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फोर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड के टारगेट आपको और फोर्टी थाउ-, फोर्टी वन थाउजेंड के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे bank nifty में। I hope समझने का प्रयास कर रहे होंगे आप, क्योंकि bank nifty इसी के फिराक में है। देखो bank nifty अभी इतना चलने के बाद it is just making a consolidation and, and, and it has to go up for sure. चलिए हम जान चुके हैं bank nifty का व्यू, ठीक है। और देखो डेली के चार्ट पे it is just a kind of consolidating a continuation pattern जो कि मेरे को लग रहा है। जानते हैं हम Nifty का व्यू। देखिए Nifty का जो है व्यू हमारा अभी, अभी स्टिल वही कंटिन्यूएशन पैटर्न में हमको बनते हुए दिख रखा है Nifty, ठीक है। अब देखिए, अब मैं आपको फाइव मिनट के टेन मिनट के चार्ट पर लेके चलता हूँ। Nifty भी काइंड ऑफ हम ही, हमारा जो है काइंड ऑफ रेंज में, आप देख पा रहे हैं इट इज इन रेंज, ठीक है। <laughs> अभी ये बिल्कुल रेंज में है। अब यहाँ पे आप थोड़ा समझने का प्रयास करिए कि अगर आपको इंट्राडे में बाय करके चलना है तो आप क्या करके चलेंगे। देखो सिंपल सा इंट्राडे में बाय करके चलना है, इसके ऊपर बाय करके चलना, किसके ऊपर, नाइन सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी के ऊपर, ठीक है। सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी के ऊपर अगर सस्टेन करता है फिफ्टीन मिनट तो बाय करके चलना आपको, ठीक है। एस एल क्या होगा सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का, टारगेट वन होगा आपका सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी का, टारगेट सेकंड वुड बी एटीन थाउजेंड फिफ्टी का, टारगेट थर्ड वुड बी एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का। तो these are the two targets in the Nifty as well दोस्तों, ठीक है। ये आपको देखने को मिल सकता है Nifty में। बाकी हाँ देखो, अब आइडियली अगर किसी को बाय करके चलना है तो वो कितने के ऊपर करके बाय कर, बाय करके चलेगा, तो देखो एटीन थाउजेंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फिफ्टी और सिक्सटी, ठीक है, एटीन थाउजेंड सिक्सटी कह लेते हैं। एटीन थाउजेंड सिक्सटी एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर हमारा आधे घंटे Nifty सस्टेन होता है ना, थर्टी मिनट सस्टेन होता है, तो Nifty can go up to eighteen thousand two hundred and eighteen thousand, eighteen thousand four hundred के टारगेट के लिए। हाँ अब देखो जैसे ही ये कंसोलिडेशन ब्रेक होगा ना, ब्रेक होने के बाद Nifty फिर से हमारा चला जाएगा एटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के टारगेट के लिए, and this is for sure, ये होना ही है। मैं आपको बता दूं मार्केट बुल रन में है, मार्केट will dip, and go up. तो ये मैंने आपको समझा दिया Nifty bank Nifty का व्यू। तो आई होप आप चीज़ों को समझने का प्रयास कर रहे होंगे। देखिए मार्केट में मेन आपके पास जब अनुभव होगा तो आप हर मार्केट से पैसा कमा पाएंगे, चाहे मार्केट अप हो या डाउन हो। हम जान चुके हैं Nifty bank Nifty का व्यू। दोस्तों आप बिल्कुल वीडियो का एंड तक देखिएगा, मैं इसमें कॉल ऑप्शन भी बताने वाला हूं bank nifty का। चलिए हम जानते हैं हमारा पहला स्टॉक। जो दोस्तों पहला स्टॉक है उसका नाम है सन टीवी। दोस्तों सन टीवी को बाय करके चलना है। बेसिकली देखो सन टीवी ने क्या किया है, ब्रेकआउट कर दिया है इस कंसोलिडेशन पैटर्न का, ठीक है। Now we can go buy of Sun TV above what level, let me show you. Buy करना है 610 के ऊपर, ठीक है, प्रीवियस डे हाई। तो buy above 610, SL would be 605, target one would be 617, target second होगा आपका 600, uh, let's say, uh, 25। तो these are the two targets of the Sun TV. मैंने रीजन आपको बता ही दिया है। देखो अगर कल नहीं चलता है तो परसों जरूर चलेगा ये, अगर मैं आपको इससे बता रहा हूँ एग्जाम्पल। दोस्तों सेकंड स्टॉक का नाम है, दोस्तों सेकंड स्टॉक का नाम जाने उससे पहले दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट में लॉस कर रहे हैं तो you should stop your trading right now, और आपको फोकस करना चाहिए अपने लर्निंग के ऊपर। देखिए काफी लोग ये गलती करते हैं स्टॉक मार्केट में कि वो बिना कुछ सीखे और समझे वो मार्केट में उतर जाते हैं एंड वो अपना पूरा कैपिटल बर्न कर देते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने 50% CAGR से अपने पोर्टफोलियो को ग्रो किया है इन जस्ट 1 ईयर। तो दोस्तों मैं चाहूंगा कि अगर आपको स्टॉक मार्केट में एक प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनना है, और दोस्तों अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं स्टॉक मार्केट में परफेक्ट एंट्री और एग्जिट के लिए, और अगर आपको भी अपना करियर बिल्डअप करना है प्रोफेशनल ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग में, तो मैं आपके लिए एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी लेके आया हूं। हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग कोर्स जो कि नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट होने जा रहा है। दोस्तों यहां पे मैं आपको मेरे प्राइस एक्शन के सीक्रेट्स, यहां पे मैं आपको one of the best psychology सिखाने वाला हूं कि कैसे आप स्टॉक मार्केट में एक सक्सेसफुल ट्रेडर और इन्वेस्टर बन सकते हैं। दोस्तों यहां पे मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप intraday trading, short term trading, positional trading, long term trading और कैसे आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में काम कर सकते हैं। तो अगर आपको अपना फ्यूचर बिल्डअप करना है स्टॉक मार्केट में, अगर आपको भी अपना एक करियर बिल्डअप करना है स्टॉक मार्केट में और एक प्रोफेशनल ट्रेडर और इन्वेस्टर बनना है, तो आप इस ऑनलाइन ट्रेनिंग कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं। दोस्तों ज्वाइन करने के लिए आप हमको इस नंबर कॉल करके या व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं। मैं आपको मिलता हूं क्लास में। Thank you very much. Second stock है हमारा आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक, अ, हमको काइंड ऑफ सेल करके चलना है। देखो रिजल्ट आया था, लेकिन अब काइंड ऑफ मेरे को लग रहा है गैप फिलिंग के लिए जा रहा है। काइंड ऑफ डबल, अ, बॉटम था, उसने ब्रेक कर दिया, उसने ब्रेक डाउन कर दिया है, ठीक है। तो हमको आईसीआईसीआई बैंक को सेल करके चलना है, ठीक है।
इसके नीचे देखो आपको ब्रेकडाउन तो दे ही दिया है। अगर आप पाँच दस मिनट के चार्ट पे आएंगे तो हमको बाय सेल करके चलना है एट हंड्रेड के नीचे, सॉरी हमको हमको दोस्तों सेल करके चलना है सेवन हंड्रेड एट्टी के नीचे, ठीक है। सेल बिलो हमारा एसएल क्या होगा सेवन हंड्रेड एट्टी, कितना हम रख लें, eighty four, eighty, eighty four कर लेते हैं दोस्तों। एसएल हम जान चुके हैं सेवन एट्टी फोर होगा। टारगेट जानने उससे पहले आइए मैं आपको लेकर चलता हूं हमारे टेलीग्राम चैनल में, जहां पे हम आपको Nifty, bank Nifty stocks के ट्रेड देते रहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और जहां पे आप कुछ ना कुछ मुनाफा जरूर कमा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो देखो हमने प्रीवियस, प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में हमने जो आपको स्टॉक दिया था, पहला स्टॉक था गोदरेज प्रॉपर्टी का, बहुत बढ़िया रिटर्न दिया था दोस्तों गोदरेज प्रॉपर्टी ने। हमने केवल एक ही स्टॉक दिया था, आपका दिन शुभ बनाया था, ठीक है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जो मैं शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड लेता हूँ वहाँ पे मैं पोस्ट भी करते रहता हूँ। ऐसे ही मैंने टीसीआई एक्सप्रेस मैंने क्वांटिटी टोटल मैं टोटल क्वांटिटी नाइन्टी एट ले ली है, मैं और भी क्वांटिटी इंक्रीज करने वाला हूँ दोस्तों। ये इक्कीस सौ तीस के आसपास गया था, अभी दो हज़ार के आसपास बंद है, ठीक है। तो ये और ऊपर जाएगा, मैं इसके मैं दोस्तों इसके ऊपर वीडियो भी लाने वाला हूं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं टीसीआई एक्सप्रेस के ऊपर वीडियो लाऊं, उसके पीछे का क्या रीजन था, तो आप लोग लाइक केम को जरूर कंप्लीट करिएगा, ठीक है। चलिए जानते हैं आपको कौन सा वो कॉल ऑप्शन लेके चलना है bank Nifty का। तो हमने जैसा कि डिस्कस किया, आपको bank Nifty बाय करके चलना है छह सौ के ऊपर, ठीक है। तो हमको thirty nine thousand five hundred का कॉल ऑप्शन लेके चलना है इलेवेंथ ऑफ नवंबर वाली एक्सपायरी का। दोस्तों ये आपको पता है कहाँ मिलेगा, मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये आपको मिलेगा अराउंड इसके ऊपर, ठीक है, यानी फोर हंड्रेड सिक्सटी के ऊपर। Buy above four hundred sixty, S L would be four hundred twenty का, टारगेट वन होगा आपका फाइव हंड्रेड सिक्सटी का, टारगेट सेकंड होगा सिक्स हंड्रेड का, टारगेट थर्ड होगा सिक्स हंड्रेड सिक्सटी का। तो ये तीन टारगेट होगा आपका आ, इस कॉल ऑप्शन में, ठीक है। आप लोग जरूर ध्यान से इस कॉल ऑप्शन को देखिएगा, फोकस करिएगा दोस्तों। बाकी आज के लिए इतना ही। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो don't forget to hit the like button, और आप चैनल को अगर पहली बार विजिट किए हैं तो दोस्तों आप सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। टिल then मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद आप सभी को।